विंध्यांचल पर्वत पर विराजी माता रतनगड के धाम पर दिवाली की दूज को लगने वाला लखी मेला सुरू हो गया है। यहां मदप्रदेश की साथ उत्तरप्रदेश के कई जिलों से सद्धालूट पहुँच रहे हैं। ऐसी मानिता है कि यहां आने से सर्पदंस का असर जहल जाता है। इसलिए शद्धालूट बंध कटवाने आ रहे हैं। इस बार दिवाली के अगले दिन यानी 25 अक्टूबर को सूर इग्रहन था। ऐसे में बुद्वार को भी बड़ी संझा में भक्त पहुँचे। करीब 7 लाग से जादा भक्तों ने रदनगरवाली माता और कुवर महराज के दर्सन किये। भक्त मंगलवार साम से ही पहुँचना सुरू हो गये थे। आपको बता दे कि यहां हर साल चैत्र और सारदे नबरात्र में भी लाग को भक्त यहां पहुँचते हैं। लखी मेले में इस बार दो दिन में करीब 30 लाग से जादस रद्धालों के आने का अनुमान है। अपनी मन्नत के लिए रद्धालों दूर दूर से पैदल और पेट बलायन करते हुए पहुच रहे हैं। पहाडी पर एक मंदिर रतंगर वाली माता और दूसरा उनके भाई कुवर जी महराज का है। मातारानी का दरवार दतिया जिला मुख्याले से करीब 65 किलो मीटर दूर सिंध नदी के किनारे पहाड पर स्थित है। मंदिर के सबसे नजदेक रेलवेश्टे संड दबराखा है। यहां से मंदिर की दूरी 55 किलो मीटर है। यहां से सड़क के रास्ते पिछोर से होकर मंदिर पहुचा जा सकता है। ददिया जीले से रतंगड माता मंदिर पहुचकर मार्ग पर सिंध नदी पर बना पुल टूट चुका है। ऐसे में ददिया जीले के इंदरगड थरेट होते हुए नदी का रास्ता बंध है। विंध्याचल परवत पर इस्थित माता रतंगड के धाम पर लखी मेला शुरू हो गया है। के तहत सभी प्रकार के मेडी क्लेम की सुविधा उपलब्द है। हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोप, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है। कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्द है। नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उपलब्द करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं। आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें। हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें। शून्य साथ छे छे दो तीन पाज नौ नौ साथ चार पर या फिर संपर्क करें आठ छे सून्य दो आठ आठ पाज नौ नौ शून्य पर